नमस्कार दोस्तों। सो फ्रेंड्स, मध्य प्रदेश स्वास्थ्य विभाग में वैकेंसीज एक बार फिर से यहाँ पर रिलीज़ कर दी गई। सबसे पहले आप सभी लोग यहाँ पे हेडिंग पढ़ लें। इस बार जो भर्ती विज्ञापन जो जारी किया गया, कार्यालय संभागीय संयुक्त संचालक महिला एवं बाल विकास नर्मदापुरम संभाग होशंगाबाद। तो दोस्तों इनके द्वारा ये विज्ञप्ति यहाँ पे जारी कर दी गई। अभी हाल ही में ये जानकारी ऑफिशियली आपको न्यूज़पेपर के माध्यम से आपको प्रोवाइड कराई जा रही। आप सभी को बताना चाहता हूँ इसमें तीन अलग-अलग तरह के लिए पोस्ट यहाँ पे शामिल की गई। इसमें आंगनबाड़ी कार्यकर्ता की पोस्ट यहाँ पे रहेंगी, इसके साथ सहायिकाओं की भी यहाँ पे Vacancy यहाँ पे रहेंगी और अंत में दोस्तों मिनी आंगनबाड़ी कार्यकर्ता, तो ये Vacancy यहाँ पे रिक्त पद यहाँ पे आ चुके हैं और इसके लिए आपसे आवेदन आमंत्रित किए जा रहे हैं। सबसे पहले दोस्तों आप सभी लोग को बताया जा रहा नर्मदापुरम जो यहाँ पे संभाग है होशंगाबाद, यहाँ पे बैतूल, हरदा, होशंगाबाद में महिला एवं बाल विकास विभाग के तहत जो है बाल विकास परियोजनाओं में आंगनवाड़ी कार्यकर्ता, सहायिकाओं, मिनी आंगनवाड़ी कार्यकर्ताओं के पूर्णतः अस्थायी तो टेम्परेरी बेसिस पे ये Vacancy यहाँ पे रिलीज़ की जा रही। आंगनवाड़ी कार्यकर्ता, सहायिकाएँ और मिनी आंगनवाड़ी कार्यकर्ता की यहाँ पे पोस्ट यहाँ पर रहेंगी बैतूल, हरदा और होशंगाबाद में। तो दोस्तों पूरी जानकारी इस वीडियो में आप पे कवर करने वाले हैं। वीडियो को अंत तक जरूर देखें, पूरी इन्फॉर्मेशन आप लोग यहाँ पे इस वीडियो के थ्रू प्राप्त कर लें। वीडियो को आगे ना बढ़ाएं, सबसे पहले वीडियो को लाइक कर दें। सबसे पहले वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मध्य प्रदेश स्वास्थ्य विभाग की हर Vacancy की जानकारी आपको मिलती रहेगी। तो वीडियो के नीचे जाएं, सब्सक्राइब के रेड बटन को आप पे क्लिक करें। मध्य प्रदेश स्वास्थ्य विभाग की हर Vacancy की इन्फॉर्मेशन इसी तरीके से आगे भी पाते रहे। तो बिल्कुल शुरुआत कर देते हैं अपने अपडेट को, और जो इन्फॉर्मेशन आपको टेबल में दी जा रही तो सबसे पहले इसको यहाँ पे डिस्कस कर लेते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले टेबल में जो इन्फॉर्मेशन दी जा रही आपको ज़िले का नाम बताया जा रहा है। इसके बाद परियोजना के बारे में जानकारी दे दी गई और वर्तमान में कितने रिक्त पद हैं, तो आंगनवाड़ी कार्यकर्ता का कॉलम है ये, और इसके बाद आंगनवाड़ी सहायिका का और मिनी आंगनवाड़ी कार्यकर्ता, तो तीन अलग-अलग कॉलम्स में नंबर ऑफ पोस्ट आप लोगों को बता दी गई। आप लोग इसमें जिले वाइज इन्फॉर्मेशन आप लोग चेक कर सकते हैं। और आगामी आगे आने वाले छः महीनों में जो रिक्त होने पद जो यहाँ पे खाली हैं, इन पदों की संख्या भी बता दी गई। तो सेम टू सेम वही कॉलम बताए गए, आंगनवाड़ी कार्यकर्ता, आंगनवाड़ी सहायिका और आंगनवाड़ी, जो यहाँ पे मिनी आंगनवाड़ी कार्यकर्ता है। तो आप लोग को छः महीनों में जो रिक्त पद है इनका पदों का विवरण भी आप लोगों को दे दिया गया है। तो देख सकते हैं अलग-अलग ज़िले हैं, बैतूल के ज़िले हैं और बैतूल के ज़िले जो है कुल मिला के आप लोगों को यहाँ पे ग्यारह आपको इन्फॉर्मेशन दी जा रही।
इसके बाद दोस्तों देख सकते हैं जिले का योग बता दिया गया। तो बैतूल में यहाँ पे पोस्ट वाइज आपको अलग-अलग यहाँ पे इंफॉर्मेशन यहाँ पे पोस्ट वाइज आपको इन्फॉर्मेशन दे दी गई। इसके बाद दोस्तों अगली जो इन्फॉर्मेशन है वो हरदा जिले के लिए। तो देखिए हरदा जिले के कुल मिला के चार अलग-अलग आपको यहाँ पे परियोजनाओं के नाम बताए जा रहे हैं और परियोजनाओं के तहत यहाँ पे जो कार्यकर्ताओं की जो वैकेंसीज हैं तो ये इन्फॉर्मेशन इनमें आप लोग अपनी यहाँ पे चेक कर सकते हैं। इसी के बाद देखिए आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं होशंगाबाद की भी इंफॉर्मेशन दे दी गई। तो होशंगाबाद ज़िले में आप लोगों को अलग-अलग परियोजनाओं के तहत यहाँ पे कार्यकर्ताओं की पोस्ट के बारे में इंफॉर्मेशन मिल जाएगी। तो अंत में आप सभी लोग यहाँ पे योग देख सकते हैं। आंगनवाड़ी कार्यकर्ता के कुल मिला के बारह पद हैं और सहायिका के चौबीस पद हैं और जो मिनी जो यहाँ पे कार्यकर्ता है यहाँ पे दो पद शामिल किए गए। और यहीं पे आपको छः महीनों में रिक्त जो पद जो यहाँ पे खाली है इनके बारे में भी इंफॉर्मेशन आपको यहाँ पे प्रोवाइड करा दी गई। अब दोस्तों बात कर लेते हैं अप्लाई आप सभी लोगों को किस माध्यम से करना है। तो यहाँ पे लिखा है आंगनवाड़ी केंद्रवार, ग्रामवार, वार्डवार वास्तविक रिक्त पदों की जानकारी एवं नियम निर्देश, शर्तें, आवेदन का प्रारूप, शैक्षणिक योग्यता, अर्हताओं से संबंधित जानकारी के लिए संबंधित जिला कार्यालय एवं विकासखंड स्तर पर महिला एवं बाल विकास के परियोजना कार्यालय में संपर्क किया जाता है। तो दोस्तों एप्लीकेशन फॉर्म का जो फॉर्मेट है, आवेदन का जो प्रारूप है, एलिजिबिलिटी जो क्राइटेरिया है, नियम जो भी आपके यहाँ पे रूल्स हैं, रेगुलेशन है और अर्हताएँ जो भी आपका यहाँ पे क्वालिफिकेशन यहाँ पे तय की गई, इसके लिए आप लोगों को जिला कार्यालय एवं विकासखंड स्तर पर महिला एवं बाल विकास विभाग के परियोजना कार्यालय में आपको संपर्क करना है, वहीं पे आपको आवेदन का प्रारूप मिलेगा। और दोस्तों यहाँ पे देखिए सबसे ऊपर की तरफ एक जानकारी आप लोगों को यहाँ पे दी जा रही कि यहाँ पे लिखा है पात्र महिलाओं के जिलेवार नियम अनुसार आवेदन आमंत्रित किए जाते हैं। तो महिलाओं यहाँ पे लिखा है मीन्स सिर्फ फीमेल कैंडिडेट्स ही इन वैकेंसीज के लिए आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। तो अच्छी बात है आप लोग यहाँ पे इन पोस्ट के लिए आवेदन कर दें। तो दोस्तों जो भी आप लोगों का संबंधित आपका जिला है, आपको महिला एवं बाल विकास विभाग में जाना है, वहाँ पे आप लोगों को नोटिफिकेशन की जानकारी मिलेगी, आवेदन का प्रारूप मिलेगा, मीन्स एप्लीकेशन फॉर्म का फॉर्मेट आपको मिलेगा, क्वालिफिकेशन जो भी आपसे यहाँ पे मांगी गई ये जानकारी भी आप लोगों को वहाँ पे जानकारी कार्यालय में ही संपर्क आपको कराई जाएगी। और दोस्तों यहाँ पे देखिए लिखा है संबंधित महिला आवेदिका अपने पूर्णता भरे आवेदन पत्र में आवश्यक सहपत्र सहित संबंधित जिले की बाल विकास परियोजना कार्यालय में विज्ञप्ति प्रकाशन से दिनांक 25 जनवरी 2022 तक कार्यालय के समय में निर्धारित प्रारूप में जमा कर अभी स्वीकृति प्राप्त कर सकते हैं। तो दोस्तों, आप लोगों को एप्लीकेशन जो फॉर्म है 25 जनवरी 2022 इस डेट तक कार्यालय के समय में आपको जमा कर देना है और जो भी आप लोग का संबंधित जिला रहेगा उसके बाल विकास परियोजना कार्यालय में आप लोग अपना यहाँ पे अपना आवेदन वहाँ पे सबमिट करेंगे और 21 जनवरी 2022 अप्लाई करने की लास्ट डेट रहेगी। और दोस्तों यहाँ पे देखिए एक शर्त यहाँ पे रखी गई, जिस ग्राम या वार्ड में रिक्त पद की पूर्ति हेतु विज्ञप्ति जारी की गई, आवेदिका ग्रामीण क्षेत्र में उसी राजस्व ग्राम एवं शहरी क्षेत्र में उसी वार्ड का निवासी होना चाहिए। तो दोस्तों जिस किसी भी आप लोग अपना ग्राम या वार्ड के लिए अप्लाई कर रहे हैं, आप सभी लोग उसी ग्रामीण क्षेत्र के आप लोग यहाँ पे शहरी हो या फिर आप लोग ग्राम वाले हो, तो आप लोग उसी वार्ड के निवासी होना आपका यहाँ पे ज़रूरी बोला गया है। उदाहरण के तौर पे जैसे कि देखिए आप लोग होशंगाबाद में ये जो है जगह पिपरिया, तो इसके लिए अगर आप लोग अप्लाई कर रहे हैं तो आप लोगों को इसी जगह का मीन्स पिपरिया ज़िले का आपका यहाँ पे निवासी होना आपका ज़रूरी यहाँ पे होना चाहिए। तो दोस्तों पूरी इन्फॉर्मेशन मैंने यहाँ पे कवर की, जो अपडेट था वो मैंने आपको यहाँ पे प्रोवाइड करा दिया। बाकी इन्फॉर्मेशन आपको कार्यालय में ही मिलेगी। तो जो भी आपका संबंधित जिला है आप लोगों को महिला एवं बाल विकास विभाग में जाके आप लोग जो है कार्यालय में संपर्क करें, एप्लीकेशन फॉर्म का फॉर्मेट आप लोग वहाँ से प्राप्त कर लें और क्वालिफिकेशन की जानकारी जो भी आपको है आप लोग वहाँ पे कार्यालय में संपर्क करें। और 25 जनवरी 2022 इस डेट तक का ध्यान रखें, इस डेट तक आपका जो है आवेदन सबमिट हो जाना चाहिए। तो दोस्तों मध्य प्रदेश स्वास्थ्य विभाग की ये Vacancy की इन्फॉर्मेशन मैंने आपको यहाँ पे दी। उम्मीद करता हूँ अपडेट आप सभी लोगों को यहाँ पे मिल गया होगा। और ये अपडेट आपको कैसा लगा ज़रूर बताएं। सबसे पहले वीडियो को लाइक कर दें, लाइक करें इस वीडियो को, इस मेहनत को लाइक जरूर करेगा। और एमपी गवर्नमेंट हेल्थ डिपार्टमेंट की हर Vacancy की जानकारी आगे भी चाहते हैं तो पहले से चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो वीडियो के नीचे जाएं, सब्सक्राइब के रेड बटन को यहाँ पे क्लिक करें। मध्य प्रदेश स्वास्थ्य विभाग की हर Vacancy की इन्फॉर्मेशन इसी तरीके से आगे भी पाते रहते। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। Thank you so much.